Hi friends, good morning and स्वागत है आपके अपने YouTube channel students classes में। दोस्तों आज मैं A.P का एक क्वेश्चन, बहुत important question बताने वाला हूं दोस्तों, और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा केवल आप मेरे बातों पे ध्यान दीजिएगा, क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन, ढेर सारा क्वेश्चन आपके सामने आ सकता है। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स क्या है कि A.P में, A.P जिसको आप इंग्लिश में A.P का पूरे फुल नेम होता है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। तो जैसे A.P में हमको ए बराबर पाँच, डी बराबर तीन, टी एन बराबर पचास, तो एन हमको और एस एन कहता है निकालने के लिए। देखिए ए को प्रथम पद, डी को पदांतर या सार्वंतर कहा जाता है और टी एन अंतिम पद, एस एन को योगफल, योगफल कहा जाता है दोस्तों। I hope दोस्तों आप लोगों को ये पता होगा। देखिए फ्रेंड्स आपको अगर कभी कभी क्या ए नहीं मालूम रहेगा, कभी ए इसमें देखिए ए डी टी एन मालूम है तो हमको एन और एस एन कहता है निकालने के लिए। तो कभी कभी आपको एस एन एन मालूम रहेगा, ए डी कुछ इस प्रकार जो है सो आपको इसी में से कुछ मालूम नहीं रहेगा और आपको बोल देगा निकालने के लिए, तो आप कैसे निकालिएगा। आप केवल मेरे बातों पे ध्यान दीजिए। जैसे इसमें देखिए हमको ए बराबर पाँच, डी बराबर तीन और टी एन बराबर पचास दिया है, तो हमको एन और एस एन कैसे निकालेंगे। तो देखिए सर्वप्रथम दोस्तों आप टी एन निकाल लीजिए। तो टी एन बराबर क्या फॉर्मूला होता है आपको दोस्तों, ए प्लस क्या एन माइनस वन डी। आपको दिमाग लगाना है फ्रेंड्स कि इस तरह का क्वेश्चन में कि मैं किस प्रकार निकालूं, जो मुझे जो कहता है निकालने के लिए वो क्या हो जाए, निकल जाए। तो आपको कैलकुलेशन इसमें भी क्या होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए फ्रेंड्स। तो देखिए तो इसमें हमको टी एन, तो टी एन बराबर A plus N minus one D होता है। तो यहाँ से अगर आप बनाइएगा तो टी एन कितना दिया है, पचास दिया है। ए देखिए पाँच आ प्लस देखिए एन कुछ नहीं है तो एन आ माइनस कितना, डी कितना थ्री मालूम है, इतना हो गया। अब और में देखिए दोस्तों क्या हो गया, फिफ्टी आई इक्वल टू, बस कैलकुलेशन कर रहे हैं फ्रेंड्स। देखिए अब कितना फाइव आ प्लस कितना थ्री एन आ माइनस कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। और में बताइए अब कितना हो जाएगा, फिफ्टी इक्वल टू कितना, क्योंकि मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एन माइनस थ्री हो जाएगा। अब देखिए पाँच में से तीन गया तो कितना दो हो जाएगा, प्लस में कितना थ्री एन, क्योंकि प्लस माइनस क्या माइनस हो जाएगा, पाँच में से तीन गया तो कितना दो हो जाएगा। अब देखिए और में कितना हो जाएगा दोस्तों, तो पचास इस साइड प्लस में है तो इस साइड किस में आ जाएगा, माइनस में, क्योंकि ये समान जाती है, बराबर में उस साइड कितना हो जाएगा, थ्री एन हो जाएगा। तो अब और अब थ्री एन चाहे इस साइड बराबर इतना बराबर इतना या इतना बराबर इतना, बात क्या होता है बराबर होता है। तो एन निकाल लीजिए, अगर थ्री एन बराबर इतना लिखेंगे हम तो पचास में से दो गया तो कितना होगा, अड़तालीस होगा। और यहाँ पे देखिए थ्री एन अगर इस साइड हम लाते तो गुना में है तो साइड किस में आ जाएगा, भागा में, तो इसको काटिएगा तो कितना सोलह तिया अड़तालीस, तो एन बराबर आपको कितना निकल गया, सोलह निकल गया दोस्तों, हमको एन निकल गया। I hope दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे। देखिए इस तरह इस तरह का क्वेश्चन में आपको दिमाग लगाना है और फ्रेंड्स आपका कैलकुलेशन अच्छा होना चाहिए, तो आपको कभी भी आपको चाहे A D N S N कुछ भी कहीं निकालने के लिए तो आप आराम से क्या कर लीजिएगा, निकाल लीजिएगा। अब हमको एन कितना निकल गया, सोलह निकल गया। तो अब हमको एस एन निकालना है, तो एस एन हमको सब कुछ मालूम हो गया दोस्तों। तो अब एस एन निकालिएगा तो एस एन बराबर क्या फॉर्मूला होता है, एन बटा टू आ इंटू क्या टू ए प्लस क्या एन माइनस वन डी, मतलब इतना होता है। अब हमको देखिए एन भी मालूम हो गया, हमको सीधा जो है सो एस एन निकल जाए, एस एन निकल जाएगा दोस्तों, योगफल निकल जाएगा। तो एन हमको निकल गया सोलह बट्टा यहाँ पे दो, अब देखिए ब्रैकेट में टू गुने ए का वैल्यू पाँच प्लस एन हमको निकल गया सोलह माइनस वन गुने डी कितना है थ्री है। देखिए इस प्रकार आप कैलकुलेशन कीजिए, सोलह बटा टू, यहाँ पे कोई कोई स्टूडेंट गलती क्या कर देता है दोस्तों, तो पहले दो अट्ठे सोलह कर देता है, लेकिन देखिए यहाँ पे ब्रैकेट है तो सर्वप्रथम आप पहले ब्रैकेट का काम कीजिए, क्योंकि बोडमास का नियम है, है ना, पहले ब्रैकेट का काम कीजिए। तो कितना हो जाएगा दो गुने पाँच, अब देखिए प्लस सोलह में से एक घटा तो पंद्रह, अब पंद्रह तिया कितना हो जाएगा पैंतालीस, देखिए इतना हो जाएगा। अब सोलह बटा टू, अब फिर स्टार्ट ब्रैकेट दो पंचे दस, आ प्लस कितना पैंतालीस इतना। अब देखिए फिर सोलह बटा दो, आ, यहाँ पे फिर ब्रैकेट स्टार्ट कीजिए फ्रेंड्स। आप देखिए पैंतालीस आप दस को जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा आपको, कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, तो पचपन हो जाएगा। कितना हो जाएगा पचपन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पंद्रह तिया पैंतालीस हो गया। अब कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, तो देखिए इसको सीधा गुना में लिख लीजिए, इसको गुना में इतना, तो आप इसको काटिएगा तो दो अट्ठे कितना, इसको ब्रैकेट हटा देते हैं क्योंकि यहाँ पे काम खत्म हो गया, दो अट्ठे सोलह, तो पचपन और आठ को मल्टीप्लाई कर लीजिए कितना होगा, तो आठ पाँच चालीस के जीरो हासिल चार, आठ पाँच चालीस, चार चौवालीस का चार हासिल चार, तो कितना चार सौ चालीस। तो हमको एन निकल गया सोलह और एस एन निकल गया कितना फ्रेंड्स चार सौ चालीस। तो इस प्रकार का क्वेश्चन ऐसे ही बनाया जाता है। आपको कुछ भी अगर कह सकता है कि कभी ए नहीं मालूम रहे, कभी ए कहेगा निकालने के लिए, कभी एन, कभी टी एन, कभी एस एन, तो आपको इसी प्रकार दिमाग लगाना है और आपका कैलकुलेशन अच्छा होना चाहिए दोस्तों। तो I hope दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे और आपको इस तरह का क्वेश्चन बनाने में प्रॉब्लम नहीं होगा। आप जो है सो रिवीजन कर लीजिएगा तो आपको इस तरह का क्वेश्चन कभी बनाने में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगा दोस्तों। तो I hope दोस्तों ये video lecture आप लोग को बहुत अच्छा लगा होगा दोस्तों। दोस्तों फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ किसी नेक्स्ट video में, लेकिन जाने से पहले फ्रेंड्स मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर, अगर आप इस चैनल पर नए हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको पढ़ाई संबंधी रोज अच्छा अच्छा जो है सो video प्राप्त होता रहेगा दोस्तों। तो फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।